तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung Capture के बारे में। दोस्तों Samsung Capture में एक नया अपडेट आया है और वहाँ पर बहुत सारे नए फीचर्स को ऐड कर दिया गया है। दोस्तों ये Samsung Capture होता है क्या है और क्या नया अपडेट आया है और उसमें आप क्या क्या कर सकते हैं दोस्तों, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung Capture के बारे में दोस्तों और उसके नए अपडेट के नए फीचर के बारे में। दोस्तों सबसे पहले बता दूं Samsung Capture होता क्या है। जब अपन यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेते हैं दोस्तों किसी चीज़ का, अगर आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेते हैं तो आप यहाँ पर देखेंगे नीचे एक आपको एक वो ऑप्शन आता है यहाँ पर एडिट का। आप जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस वाले जो फीचर्स को आप बोलते हैं Samsung Capture. आप देख सकते हैं जैसे ही आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेंगे कहीं भी किसी पेज का, आपको नीचे एक यहाँ लाइन मिलती है। आपको यहाँ पर जब एडिट पे क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शंस जो खुलते हैं ये होता है आपका Samsung Capture के अंदर के फीचर्स के। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों मैं एडिट पे आया हूँ तो यहाँ पर जैसे ही मैं फर्स्ट क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पर आपको जो कलर्स मिल रहे हैं आपको दिख रहे होंगे। सबसे पहले आपको यहाँ पर जो कलर्स मिल रहे हैं ये बिफोर अपडेट बता रहा हूँ, उसके बाद नेक्स्ट अपडेट में अपडेट करके बताऊंगा क्या क्या नए चेंजेस आए। यहाँ पर आप देखे होंगे आपको यहाँ पर सिक्स पेन्स दिख रहे हैं, आपको दिख रहे होंगे one two three four five six six pens दिए गए हैं। और जो लेटेस्ट अपडेट आएगा उसमें आपको सेवन पेन दिए गए हैं और जो सेवन पेन दिया गया बहुत ही शानदार है। वहाँ पर जो सेवन पेन दिया गया है वहाँ पर मोशेस का पेन दिया गया है, मतलब कि आप किसी भी पर्टिकुलर स्क्रीनशॉट लेने के बाद किसी को पर्टिकुलर एरिया को वहाँ पर ब्लर कर सकते हैं दोस्तों। ये सबसे अच्छा जो नया फीचर वहाँ पर वो दिया गया है। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे जो कलर्स के लेआउट दिए गए हैं वहाँ पर पूरा कलर्स के लेआउट को भी चेंज कर दिया गया है। आप देखेंगे यहाँ पर जो कलर्स के जो आपके साइड कलर दिए गए हैं ये पूरी तरह से चेंज कर दिए गए, जो नीचे एरिया दिए गए ये पूरी तरह से चेंज कर दिया गया। और यहाँ पर जब आप कलर्स को चूज़ करने जाएंगे तो ये भी वहाँ पर पूरी तरह से चेंज कर दिया गया है। और यहाँ पर आप जब किसी पर्टिकुलर उस पर क्लिक करते हैं तो आप देख रहे होंगे यहाँ पर आपको साइज़ के लिए आपको ऐसा ऑप्शन दिया गया, अगर आपको साइज़ इंक्रीज़ करना हो तो ये भी वहाँ पर नया चेंजेस कर दिया गया है। और वहाँ पर सबसे खास कर जो नया फीचर ऐड किया गया है वहाँ पर फेवरेट का, आप किसी भी एक पेन को अपनी तरफ से या कोई भी चीज़ को फेवरेट कर सकते हैं जिसको आप इजीली वहाँ पर एक्सेस कर पाएंगे। तो ये तो हो गया नॉर्मल सा। मैं इसको अपडेट कर लेता हूँ। अपडेट करने के लिए आपको करना क्या होगा, आपने जाना है अपने गैलेक्सी स्टोर पर। गैलेक्सी स्टोर पर जाने के बाद आपको करना क्या है, तो ये गैलेक्सी स्टोर को खोल लेना है। यहाँ जाना है आपको थ्री डॉट्स पे। थ्री डॉट्स पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर अब माय अपडेट्स पे। अपडेट्स पे जाने के बाद आपको कर लेना है अपने Samsung Capture, आपको अपडेट पेंडिंग दिखा रहा होगा, आपको उसको कर लेना है अपडेट। तो आप देख रहे होंगे सबसे पहले आपको दिख रहा है सपोर्ट मॉसिक पेन, जो कि मैंने पहले ही बता दिया आपको। जो नया लेटेस्ट अपडेट में यहाँ पर पेन का जो है नया फीचर ऐड कर दिया गया है, जो कि सबसे कमाल का फीचर है उसमें Samsung Capture में। तो उसको मैं कर लेता हूँ अपडेट। अपडेट करने के बाद मैं आपको बताऊंगा क्या इसमें नए अपडेट्स आए हैं, क्या क्या नए फीचर्स ऐड किए हुए हैं और उसको कैसे आप यूज़ कर पाएंगे।
दोस्तों फाइनली ये इंस्टॉल हो चुका है। इंस्टॉल करने के बाद मैं आ गया हूँ वापस बैक और यहाँ पर मैंने लिया स्क्रीनशॉट। आप देखेंगे ये मैंने यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लिया है। मैं कहीं से भी इसको ड्रैग करके स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। ये मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया और यहाँ पर मैं एडिट पे आ गया हूँ। जैसे ही मैं एडिट पे आया हूँ और यहाँ पर आप देखेंगे जैसे ही मैं पेन पे क्लिक करूँगा तो अब आप देख रहे होंगे यहाँ पर आपको सेवन पेन दिख रहे हैं, आपको दिख रहे होंगे जो कि पहले वहाँ पर सिक्स थे। और ये कलर का जो बॉक्स है ये पूरी तरह से चेंज हो गया, जो कि वहाँ पर अलग से राउंड राउंड के आ रहे थे, यहाँ पर आपको रेक्टेंगल में शेप में यहाँ पर मिल रहे हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है पेन को फेवरेट करने का, और यहाँ पर भी आपको फेवरेट का पेन करने का ऑप्शन दिया गया है। उसके बाद जब यहाँ पर आप कलर्स पे क्लिक करेंगे, आप कलर्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कलर्स के जो रेशो है पूरा अलग कर दिया गया है। यहाँ पर स्वेचेस और सेप्ट्रम दोनों अलग अलग कर दिए गए। वहाँ पर आपको एक ही दिखता था। उसके बाद अगर आपको किसी चीज़ को वहाँ पर बड़ा करना रहता था किसी पेन को, तो वहाँ पर आपको क्लिक करके ऊपर आपको बॉक्स मिलते थे, वहाँ करना था। बट आपको यहाँ पर ही मैक्सिमाइज कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं किसी भी पेन पे आप क्लिक करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट वो बड़ा हो जाएगा, आप उसको ईजिली कहीं भी यूज़ कर पाएंगे। आप देख रहे होंगे आप ईजिली इसको यहाँ पर बड़ा कर सकते हैं। जो सबसे मेन काम का फीचर है मोसिक पेन, उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर दिख रहा होगा लास्ट सेकंड पेन आपका मोसिक पेन आपको दिख रहा होगा नीचे आप, और आप देख रहे हैं मोसिक पेन आ गया। अब मैंने यहाँ पर किसी पर्टिकुलर एरिया पे मैंने इसको मान लीजिए लाइक मेरे को अपने ये यहाँ पर इसको छुपाना है, तो मैंने यहाँ पर क्लिक करा और उसको यहाँ पर ड्रैग कर दिया। तो बहुत छोटा साइज़ था तो कम दिख रहा है, उसको दोबारा मैं क्लिक करता हूँ और इसका साइज़ मैंने यहाँ पर बढ़ा दिया। अब मैं यहाँ पर आप देख रहे होंगे ड्रैग करूँगा तो आपको यहाँ पर दिखने लगेगा। इसके बाद आपको यहाँ पर उसके बॉक्स दिए गए हैं, आपको दिख रहा होगा तीन तरह से आप इसको ब्लर कर सकते हैं। सबसे बेस्ट मैं यहाँ पर आ गया हूँ। अब मैं बीच वाले पे आ गया। अब मैं बीच पे किसी को ब्लर करूँगा तो आप देख रहे होंगे ये ब्लर होने लगा हुआ मेरा फेस, आप देख रहे हैं ये मेरा ब्लर हो गया है। अगर अब मैं यहाँ पर वापस आऊँगा, मैं थर्ड वाले पे आऊँगा तो आप देखेंगे अब ये थर्ड वाले से मैं यूँ करके ब्लर कर रहा हूँ तो ये इजीली कहीं भी पूरी तरह से ब्लर हो जाएगा। तो सबसे अच्छा कमाल का फीचर लगा है मुझे मोसिक पेन, आपको दिख रहा होगा ये यहाँ पर ऐसे वर्क करेगा। अब आप देखेंगे वापस मैं यहाँ पर एडिट में आ गया हूँ। तो दोस्तों एडिट में आने के बाद आपको यहाँ पर बैक आना है, तो आप देखेंगे यहाँ पर आप बैक आ चुके हैं। किसी भी उस पर क्लिक करेंगे तो आप बैक आ जाएंगे। दोस्तों यहाँ पर ये सबसे बड़ा आपको पेंसिल का साइज़ अगर बढ़ाना है तो आप यहाँ पर जैसे इसको बढ़ाएंगे तो आप देखेंगे वहाँ पर आपको डायरेक्टली मिल जाएगा कि आपकी पेंसिल का साइज़ बढ़ गया है और आप यहाँ पर इजीली बढ़ा सकते हैं। अगर आपको किसी पेन को लाइक मुझे मॉसिस पेन को ही ये वाला जो मेरा मेरे को अच्छा लगा, मेरे को इसी को फेवरेट में डालना है ताकि मैं उसको इन फ्यूचर बहुत जल्दी यूज़ कर सकूँ, तो आपको उस पर क्लिक कर लेना है और उसको यहाँ पर फेवरेट पर क्लिक कर देना है। अब होगा क्या, जब भी मुझे मॉसिस पेन को यूज़ करना होगा इसी पे, तो मुझे सिंपल यहाँ पर क्लिक करना है। आपको दिख रहा होगा मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा और उसका यूज़ कर पाऊँगा। उसके बाद यहाँ पर आप और भी यूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए आपको किसी पेन को सेट करना है, लाइक मैंने यहाँ पर पेन पे आया, मैंने यहाँ पर उसको ब्लू कलर सेट कर लिया और उसको डार्क कर दिया और उसको मैंने यहाँ से फेवरेट कर दिया। जब मुझे दोबारा इसको एक्सेस करना होगा तो बार बार मुझे कलर चूज़ करने की ज़रूरत नहीं रहेगी, मुझे सिंपली फेवरेट पे जाना है, ये कलर वहाँ पर हाईलाइट हो जाएगा। मैं सिंपली इस पर क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे मैं यहाँ पर इसका यूज़ कर पा रहा हूँ। तो ये यहाँ पर नया चेंजेस दिया गया है, बेस्ट ऑप्शन दिया गया है फेवरेट का। जिस कलर को भी आपको जिस पेंसिल आएगी, ये मुझे पेंसिल पे मुझे यहाँ पर रेड कलर चाहिए तो रेड चूज़ कर लिया और उसके बाद मैंने यहाँ पर इसको फेवरेट पे सेट कर दिया। उसके बाद जब मुझे अगर अब मुझे दोबारा फेवरेट रेड कलर की या पेंसिल की ज़रूरत पड़ेगी तो सिंपली मैं फेवरेट पे जाऊँगा और रेड पे क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे यहाँ पर मैं इसका यूज़ कर पा रहा हूँ। तो ये आपको ऑप्शन अच्छा वाला ऑप्शन मिलने लगा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो मैंने बताया आपको कलर्स के राइटेशन पूरा चेंज कर दिया गया है, कलर पूरी चेंज कर दिया गया है, आपको यहाँ पर टगल दे दिया गया है आपको साइज़ बढ़ाने के लिए, जो कि पहले नहीं था। वहाँ पर बॉक्सेस दिए गए थे, अब यहाँ पर आपको एक अलग से वो दे दिया गया, आप उसको इजीली स्लाइडर से उसको बड़ा बड़ा या छोटा कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आपको कलर चूज़ करना हो तो यहाँ पर इतने सारे कलर दिख जाएंगे। अगर आपको कोई डेमो कलर लेना हो तो आपको यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये भी आपको अलग दिख रहे होंगे। वहाँ पर आपको राउंड में दिखते थे, यहाँ पर आपको स्क्वायर में आपको दिख रहे होंगे, आप दिख रहे होंगे यहाँ पर ये अलग आपको दिख रहा होगा। तो दोस्तों यही लेटेस्ट चेंजेस है इसके अंदर। दोस्तों उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you. दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ like जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं। और हो सके दोस्तों आप मेरे वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you.